दोस्तों आज हम बात करने लगे हैं next hotel ecosystem के बारे में जिसको लेकर अभी कोई बात नहीं कर रहा है जिस प्रकार से हमने last 4-5 months के अदर पहले Bitcoin Stacks या फिर मैं BRC20 ecosystem के बात करता हूं इनके अंदर 20-50X की growth देखी current situation के अंदर हम witness कर रहे हैं last कुछ time से solana ecosystem के coins या फिर base blockchain के अगर हम बात करते हैं तो इन सभी ecosystem के coins market को lead कर रहे हैं एक तरफ चाहां पर market investors को frustrate कर रहे हैं जातर old coins bleed कर रहे हैं but at the same time कुछ specific यहां पर ecosystem है जिनके coins अभी के नहीं पर अपनी नए all-time high-keep के उपर trade कर रहे हैं उसी प्रकार से आज यहां पर हम जिस ecosystem के बारे में बात करने लगे हैं यह वो कोईन है जो कि telegram ने यहां पर introduced किया था 2018-19 के अंदर और tone यहां पर telegram का खुद का governance token है जिसके अगर market cap के बात करते हैं जो कि I think अभी के ताइम पर 18-19 billion के उपर trade कर रहा है and market के अंदर rumors निकल कर आ रहे हैं बाइनास आने वाली वक्त के अंदर tone coin को किसी भी ताइम अपने को लेकर discuss करने लगे हैं जिसमें पर बात करेंगे इनमें से लोगाप कोई माइक्रोगाप कोईंस होंगे तो इनके अंदर अगर हम किसी ecosystem को early phase में यहां पर कर जाते हैं तो यहां पर मार्केट के पहले उस ecosystem को यहां पर जोइन कर सकते राइट सबसे पहले मैं आपको जो डेटा दिखाने लगाओं इसके उपर नजर डालिये अभी हाली के अंदर 21 shares यह वो institution के साइट से अगर हम बात करते हैं यह यह वो firm है जिसने हाली के अंदर tone coin का ETP launch किया है अब ETP क्या होता है जब हम बात करते है ETF की तो ETF हमेशा commodities का आता है जसले अगर मैं gold की बात करता हूं या फिर अगर मार्केट के अंदर वो SEC के नजर में securities है और किसी भी security का कभी भी ETF नहीं आ सकता अब आपके बांग में एक सवाल आता है कि क्या यहां पर black crow क्या फिर जितने institutions हैं यह किसी भी old coin का यहां पर ETF लेकर आ सकते हैं Ethereum को छोड़कर किसी भी old coin का ETF नहीं आ सकता है क्योंकि बाकि सभी यहां पर securities है लेकिन अगर हमें किसी भी old coin को open market के अंदर trade करवाना है जस्त लैक ETF की तरह है तो हम किसी भी coin का ETP लेकर आ सकते हैं exchange trader product और ETP यहां पर एक specific exchange के उपर list किया जाता है जिस प्रकार से यहां पर investor आज के दिन stocks की तरह Bitcoin में invest कर सकते हैं Bitcoin ETF के तुरू उसी प्रकार से अगर investors को old coin में invest करना है तो उस old coin का पहले ETP लाना जरूरी है as you can see here 21 shares the world's largest issuers of crypto currency exchange trader products and a subsidiary of 21.co proudly announce the launch of 21 shares Tone coin staking ETP and यहां पर हाली के अंदर Tone coin को Switzerland के 6 exchange के उपर भी list किया जा चुक है and अगर हम बात करते हैं 6 weeks exchange की so यह वो exchange है जो कि securities के अंदर trade करवाता है open market के अंदर जिस व्यक्ति को नहीं पता कि कैसे हम crypto market के अंदर old coins में invest करते हैं उन्हें नहीं पता कैसे crypto को deposit वेटो क्या जाता है क्या होता है decentralized centralized exchange so उस प्रकार के investors उस old coin के ETP के अंदर invest कर सकते हैं वेल दोस्तों यहां पर हम Tone coin की बात करते हैं so Tone coin जो कि यहां पर Telegram का खुद का token है and Telegram ने यह ब्लोक्चन 2018-19 के अंदर जो कि सब भी sector को कवर कर रहा है चाहे हो यहां पर क्रिप्टो माइनिंग हो यहां बात करते हैं क्रिप्टो गेमर्स यहां फिर्म स्टार्ट अप्स की बात करते हैं तो हर एक sector के अंदर Tone asking यहां पर वग कर रहा है तो अगर हम यहां पर Telegram का use करके किसी भी क्रिप्टो को विड्रो करना है तो वहां पर हम 0 fees के अंदर tokens को transfer कर सकते हैं यह फिर हम decentralized exchanges की बात करते हैं तो वहां पर जब भी हम crypto को deposit यह विट्रो करते हैं इंट्रो के अंदर just like Polka Road साथी में एक major sector जो की 2024 के अंदर lime light के अंदर आ सकते है या फिर ऐसे platform जो कि physical infrastructure को blockchain के उपर लेकर आ रहे हैं तोन यहां पर कुदका storage platform भी जल्दी launch करने लगा है साथी में तोन ecosystem के बारे में जानना इसलिए इंपोरेंट बन जाते हैं क्योंकि last one year के अंदर टोन के अगर हम TVL के बात करते हैं 2023 के starting के अंदर टोन का TVL रहता है 500,000 डॉलर के उपर मतलब half million डॉलर के अंदर अगर हम current time के अंदर देखते हैं तो टोन का TVL अपने all time high की उपर है एक साल के अंदर हमें 200x की growth देखने मिले है टोन के network के अंदर TVL के अंदर दोस्तों कोई भी ऐसा project जिसके TVL के अंदर आपको इस परकार का increment देखने मिल रहा है अगर current time के अंदर उसके price के अंदर हमें appreciation देखने नहीं मिल रहा तो इस बात का ध्याना कि वो बज़े किसी भी time या फिर उस ecosystem के अंदर हमें major rally देखने मिल सकते हैं ऐसा इसलिए because किसी भी project के अंदर TVL तब increase होता है जब उस token को market के अंदर purchase करके stick किया जाता है या फिर जब भी कोई ecosystem के अंदर developers का interest बनना start होता है नए project उस ecosystem के अंदर create के जाते हैं deploy के जाते हैं उन chain के उपर तो हो क्या रहा है कि नए project उनके chain का use कर रहे है और जब भी कोई new token नया project किसी chain के उपर deploy किया जाता है तो वहाँ पर हमें उस network के governance को इनके जरूत रहती है टोन के scenario के अंदर हमें tone coin के जरूत रहेगी जितना ज्यादा यहाँ पर demand बनेगी developers की tone blockchain के उपर जितने नए project आए इससे market के अंदर tone coin को purchase किया जाएगा तो जब भी कोई token purchase किया जाता है demand ज्यादा रहती है supply काम है तो इसका directly impact हमें उस project के price के अंदर देखने मिलता है प्राइस यहाँ पर हमें appreciate करता हूं नजर आता है तो अभी की ताइम पर आपको देखने कोंसे से project हैं जिनने इस sector के अंदर first more advantage मैल सकता है एंड जिस पी डाइम पर ये token बाइनस के उपर आता है तो इसका impact हमें इसके ecosystem के coins में देखने मिल सकता है because tone ecosystem के जब हम बात करते हैं तो इसके अंदर जातर old coins जो कि 50 million dollar, 10 million dollar, 100 million dollar के market cap के उपर trade कर रहे हैं so यहाँ पर हम बात करने लगे हैं tone ecosystem के first project को लेकर that is tone up tone up अगर हम इसके fundamental की बात करते हैं तो tone up tone blockchain के उपर ये वो first launch pad है अगर किसी भी project को, किसी भी new token को tone की blockchain के उपर लेकर आना है तो वो यहाँ पर tone up के through market के अंदर list हो सकता है tone up यहाँ पर Binance के launch pad की तरह है जब भी कोई new token market में list होता है अगर उसकी funding की जरूत है तो वो क्या करता है Binance के launch pad या फिर launch pool की तरह market के अंदर list होता है so that वो market के अंदर funding ले पाए तो हम क्या कर सकते हैं early phase के अंदर private investor बन सकते हैं उस project के and काफी कम price के अंदर उनके tokens को ले सकते हैं वो token list होगा तो वहाँ पर multiple X के अंदर अपनी money को convert कर सकते हैं so tone up यह वो first launch pad है जो कि tone के ऊपर काम कर रहा है अभी के time पर tone up का price 1.27 euro के ऊपर trade कर रहा है 100 million dollar के around इसका market cap है और supply 100% circulation के अंदर है अब यहाँ पर tone ecosystem जब grow होगा तो इसका first more advantage हमें tone up के अंदर देखने मिल सकता है अगर आप last कुछ time के नहीं देखें तो इसका price अपने uptrend के अंदर है next moving on अपने इस list का second project है gram दोस्तों अगर हम gram की बात करते हैं इस project के उपर नजब बना कर रखें because अभी की राइम पर यह वो token है जो कि किसी भी centralization के उपर list नहीं हुआ है अगर हम इसके fundamental side से देखते हैं so यहाँ पर gram यह वो first ever POW jet and blockchain है जो कि tone के उपर deploy की गई है दोस्तों यह proof of work के उपर काम कर रहा है so यहाँ पर हर एक विक्तेन के token को भी mine कर सकते हैं gram token को mine करने के लिए तो इसके website के पर आकर आप check out कर सकते हैं कैसी हम gram token को अपनी PC के help से mine कर सकते हैं अब कोई भी project जब अपनी early phase में रहता है तो वहाँ पर उनके tokens को mine करना सबसे असान रहता है क्यूभी उस time पर hash rate काफी कम रहता है अगर यह project lime light के अंदर आ जाता है तो इसके अंदर hash rate हमें increase होती नजरा है की network के अंदर competition बढ़ता हो नजरा सकता है so that उस time पर tokens को mine करना इतना easy नहीं रहेगा so अगर आप interested है तो आप check out कर सकते हैं दूसर यहां पर एक काफी important stats gram को लेकर gram coin is at the top of the profitability rankings for almost all graphic cards on the popular sites for mining profitability so यहां पर अगर हम hashtrate site के उपर आकर देख थे तो अभी के time पर जिस coin को mine करना सब्सक्राइब रहा है miners के लिए that is gram दूसर यहां पर आज ही के दिन gram token mx exchange के उपर list होई जा रहा है Indian timing के coding 9.30 pm के ओपर यह token list होगा and यहां पर gram के अंदर इनका एक burning mechanism भी है जितने ज्यादा token network के नहीं use होंगे उसे के parallel के अंदर tokens यहां पर burn भी किया जाएंगे और जितने ज्यादा tokens burn हो रहे हैं इसका है मतलब है tokens यहां पर dead adders के उपर send के जा रहे हैं क्योंकि gram token tone coin के बाद second largest holders के list के अंदर है tone के ओपर आसके जितने holders है उसके बाद second number के ओपर 30,000 से जादा holders gram coin के ओपर हैं अभी के राएंपर 70 million ओका इसका market cap है एक low cap all coin है 19% supply circulation के अंदर है अब जितने साथ tokens यहां पर mine होंगे वो circulation के अंदर add होते रहेंगे अगर हम इस token के अंदर play करना है क्योंकि अभी तक यह किसी भी centralized existence के ओपर list नहीं हुआ करते हैं फुर्ण example यहां पर हम ton ecosystem के बात कर रहे हैं तो हमरे पर stone coin होने चाहिए ton सभी exchange के ओपर आज में लिस्टेड है finance को छोड़कर तो यहां पर हम क्या कर सकते हैं stone.5 decently exchange के ओपर जाकर ton coin को gram token के अंदर convert का सकते हैं तो अकसर आप notice करते हैं वहां पर block confirmation रहता है 10, 20, 30 कितना भी हो सकता है तो block confirmation जब तक 100% complete नहीं होता सभी block यहां पर confirm नहीं होते हैं तब तक वो token हमें receive नहीं होते लेकिन जब हम बात करते हैं jet and contract की तो यह वो new mechanism है जहां पर अगर हमें token एक wallet से दूसरी wallet के उपर send करने है तो अगर हमें एक confirmation भी मिल जाता है तो हमें वो token receive हो जाएंगे जिनको हम trade कर सकते हैं लेकिन बाकिसे भी traditional chance के उपर क्या होता है कि हमें 100% जब तक block confirmation नहीं होता तब तक wait करना होता है तो अभी के ताम पर gram के अंदर अगर हम entry लेते हैं तो जैसे ही exchange के उपर list होता है listing के टाम पर इसके अंदर हमें जैसे pumping मिलते हैं वहाँ पर हम अपना profit booking start कर सकते हैं एंड इस token के उपर धिहान रखना विकोज अभी के टाम पर आने वाले वक्त के अंदर बागी से भी exchanges के उपर भी इसको listing मिल सकती है अब यहां पर बात करते हैं इस list के next coin को लेकर that is momba momba यहां पर tone ecosystem का वह first meme coin है जिससे last एक महीन पहले deploy किया गया था as you can see here अगर हम इसके market cap के बात करते हैं microcap old coin है जिसका market cap 2 million dollar के उपर trade कर रहा है and 3 million के इसके maximum supply है तो इसके उपर भी नजर रखी जा सकते हैं और अक्सर दोस्तों मैं आपको हमेशा कहता हूं कि beam coin से थोड़ा दूर रहें and अगर आप meme coin के अंदर invest भी कर रहें तो major holding मत रखे जितना तेज़े से meme coin thump होते हैं उतना तेज़े से इनके अंदर में decline मिलने के भी probability रहती है क्योंकि सारा game यहाँ पर demand supply का है अगर तो wills अपने backs को खाली करना start करती है कोई खरीदने वाला नहीं है तो उसका price में decline करता हूं असर आएगा तो यहाँ पर last एक-दो महीने के अंदर हमने क्या लेगा Solana ecosystem या फिर मैं base ecosystem की बात करता हूं इनके meme coins काफे चाँ perform कर रहे हैं मुंबा के उपर आप नज़र रख सकते हैं क्योंकि tone blockchain के उपर उनी coins को first more advantage मिलेगा जो कि उनकी chain के उपर सबसे पहले create की गई है जैसे कि यहाँ पर हमने discuss किया tone up को लेकर जो कि first launch pad है उसके बाद कि यहाँ पर बात करते हैं gram को लेकर यह वो first POW jet and chain है साथी में अगर हम बात करते हैं Mumbai की तो यह first meme coin है तो इन सभी projects के उपर आप नज़र रख सकते हैं बट अगेन फिर से मैं आप आपको कहना चाहूंगा इनके अंदर अभी हम early phase के अंदर है यह project अभी limelight के अंदर नहीं आए तो इनके अंदर रिस्क भी जादा रहेगा बागे चली गाइस रखते हैं इसके लिए इतना ही और अगर आपको इस वीडियो से ज़रा से भी information में लिए like का बढ़ना मत बूलेगा मैं मिलता हूं फिर आपसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जय हैं वबने मात रहां